जय हिंद दोस्तों, आज हम एक ऐसे सेटअप को लगाना सीखेंगे जो भारत में बहुत ही ज्यादा यूज होता है, यानी कि सबसे बिकने वाला इंडिया में ये प्रोडक्ट है आहूजा का 250 वोल्ट amplifier और आहूजा का 250 वोल्ट का स्पीकर। यानी आज हम जो मॉडल्स में हम कनेक्शन सीखने वाले हैं वो है आहूजा का S S A two fifty D P और आहूजा का S R X two fifty D X M. इसको आज हम पूरा कनेक्शन के बारे में सीखेंगे इस वीडियो में। हम उसके एक एक नॉब के बारे में हर डिटेल को हम समझेंगे, उसके पीछे जो भी कनेक्शंस की डिटेल है उसको भी समझेंगे और हम उसको कनेक्शन करके बजा के आज पूरा देखेंगे। इसको परफेक्ट तरीके से चलाना आज हम सीखेंगे। तो चलिए इसका पूरा हम डिटेल देखते हैं। ये है आहूजा का 250 वोल्ट का amplifier और हम उसकी पूरी डिटेल को समझते हैं। ये नॉब है माइक वन का वॉल्यूम और ये है उसका इनपुट। ये नॉब है माइक टू का वॉल्यूम और उसका इनपुट। ये नॉब है माइक थ्री का वॉल्यूम और उसका ये माइक थ्री का इनपुट। ये नॉब है माइक फोर का इनपुट वॉल्यूम और इसका इनपुट, और ऑक्सिलरी वन का भी यही वॉल्यूम है। अगर आपको माइक में चलाना है तो इसे ऐसे करेंगे तो यहां से जो माइक देंगे उसका वॉल्यूम कंट्रोल होगा, और अगर उसको ऑक्सिलरी वन में आप स्विच करेंगे तो पीछे जो ऑक्सिलरी वन लिखा हुआ कनेक्शन है वहां पे आपको इनपुट करना है। ये सेम है माइक फाइव का वॉल्यूम और ये माइक फाइव का इनपुट, और सेम ऑक्सिलरी टू अगर हम करते हैं तो सेम ये वॉल्यूम हो जाएगा जो इस amplifier के पीछे कनेक्शन है ऑक्सिलरी टू, उसमें डालेंगे उसका वॉल्यूम ये हो जाएगा। और ये है माइक सिक्स और यूएसबी, यानी अगर आपको माइक चलाना है तो ये आप यहाँ पे माइक सिक्स लगा के उसका वॉल्यूम ऑपरेट होगा, या फिर कोई यूएसबी उसको हम करेंगे तो ये यूएसबी में जो भी ऑपरेशन हो रहा है, ये जो प्लेयर है उसमें जो भी ऑपरेशन हो रहा है उसका वॉल्यूम यहाँ से कंट्रोल होगा। ये उसका पूरा यूएसबी प्लेयर, ब्लूटूथ, जो भी एस, एसडी कार्ड है, इसका जो भी प्ले होगा वो यहाँ से कंट्रोल होगा। उसके साथ उसका एक छोटा सा बहुत ही खूबसूरत रिमोट कंट्रोल भी है।
और ये है आउटपुट लेवल। ये एलईडी ग्रीन से लेकर रेड आपको आउटपुट की यहाँ से समझ देगी कि कितना एम्पलीफायर प्रेशर से बज रहा है। ये है स्पीकर बॉक्स। अगर हम बजाते हैं तो इसको ऐसे नीचे रखना है, अगर हम हॉर्न बजाते हैं तो उसको ऊपर करके हमको कनेक्शन करना है। उसके बारे में हम डिटेल पीछे देखेंगे। ये है इसका बेस बास जिसको बोलते हैं, उसका कंट्रोल है, वो ज़ीरो डीबी है। उसका प्लस हम उसको एट कर सकते हैं और माइनस एट कर सकते हैं। और ये उसका मास्टर वॉल्यूम है। मास्टर यानी इन सारे वॉल्यूम के ऊपर जो पूरा एक कंट्रोल रहता है वो ये मास्टर वॉल्यूम है। हम उसको एक बार यहाँ पे ये समझ लेते हैं कि जब भी हम ऑपरेट करें तो आइडियली मास्टर वॉल्यूम को सिक्स पे रखना है। सिक्स पे रखने से सारे कंट्रोल से वो ज्यादा सही तरीके से ऑपरेट हम कर पाएंगे। तो ये आइडियली रिकमेंडेड है कि उसको आप सिक्स पे रखें। ये उसका रीसेट स्विच है और ये ओवरलोड लाइट है और ये स्विच ऑन की लाइट है। ये स्विच है ऑन और ऑफ का। जब भी एम्पलीफायर पे कोई प्रेशर बनेगा और ज़्यादा हीट हो जाएगा या ज़्यादा उसको गलत तरीके से बजाया जाएगा तो ये अपने आप बंद हो जाएगा। ये ओवरलोड का जो रेड बटन, रेड लाइट है सॉरी, वो जल जाएगा और ये स्विच बाहर आ जाएगा। तो आपको सिर्फ क्या करना होगा, इसको ऑफ करना है, फिर ऑन करना है और इसको दबा के फिर से रीसेट करना है। तो ये पूरा फ्रंट का हमारा डिटेल हो गया। आइए अब पीछे को समझते हैं उसके कनेक्शन को। और ये आहूजा ढाई सौ वोल्ट का पीछे का जो भी डिटेल है उसको हम पूरी तरीके से समझते हैं। ये है फ्यूज। अगर कभी भी एम्पलीफायर ज़्यादा लोड लेके बंद हो जाता है और उसमें पावर नहीं आता तो हमको ये चेक करना है। ये उसका पावर कोड हो गया। अगर इस एम्पलीफायर को हमें जहाँ पे ऐसी जगह पे आप लगाते हैं जहाँ बिजली आती जाती रहती है या फिर बिजली है ही नहीं, इसको 24 वोल्ट डीसी पर भी इस एम्पलीफायर को हम चला सकते हैं। उसको भी यहाँ से हम खोल के आपको बता देंगे। चलिए <clears throat> इसको समझते हैं। अगर अब हमें इस एम्पलीफायर में हॉर्न बजाने हैं तो कॉमन यानी माइनस होता है। 70 वोल्ट में यहाँ पे कनेक्शन करेंगे और 100 वोल्ट में यहाँ पे कनेक्शन करेंगे, यानी एक कॉमन में जाएगा, एक दूसरा जो उसका तार है वो 70 में जाएगा या फिर 100 में जाएगा।
अगर उसमें हम स्पीकर बॉक्स बजाते हैं तो इस ब्लैक लाइन पर एम्पलीफायर को चलाना है, वहां से आपको कनेक्शन करना है। सेम कॉमन में हम उसको कॉमन वायर देंगे और अगर हम इंपीडेंस फोर ओम्स पे चलाना है तो फोर ओम्स पे कनेक्शन करेंगे और अगर एट ओम्स पे चलाना है तो एट ओम्स पे कनेक्शन लेंगे। इंपीडेंस और ओम्स के बारे में मैंने और एक और वीडियो बनाया है, वो आप देख सकते हैं। ये है हमारा लाइन आउट और ये है लाइन इन। यानी अगर आप ये एम्पलीफायर पूरा कनेक्ट करके दूसरे एम्पलीफायर से सीधा इसको चलाना चाहते हैं तो ये लाइन इन कनेक्शन से आप चला सकते हैं। लाइन आउट यानी इस एम्पलीफायर का टोटल जो मास्टर आउट है उसको हम लेके दूसरे किसी जगह पे कनेक्ट करना चाहते हैं तो उसको लाइन आउट से आप कनेक्ट कर सकते हैं। प्रीएम्प आउट भी वही है, ये यानी कि जो एम्पलीफायर है उसका ओवरऑल वॉल्यूम है उसको हम दूसरी जगह पे कनेक्ट कर सकते हैं। और जैसे हमने आगे देखा माइक फोर और ऑक्सिलरी वन, तो माइक फोर के बटन में अगर हम ऑक्सिलरी स्विच करते हैं तो ऑक्सिलरी वन में हमको यहाँ कनेक्शन करना है, और अगर माइक फाइव में हम ऑक्सिलरी स्विच करते हैं और ऑक्सिलरी टू वहां पे स्विच होगा, वो यहाँ पे कनेक्शन करना है। तो ये पीछे का पूरा डिटेल हमने देख लिया है। आइए अब इसको स्पीकर्स के साथ कैसे कनेक्ट करते हैं वो हम समझते हैं। बहुत ही बढ़िया। तो हम अभी स्पीकर कनेक्शन इसका सीखते हैं। मैंने दोनों स्पीकर में ब्लू जो लाइन है उसको कॉमन कॉमन में मैंने व्हाइट लाइन लगाया है और ब्लू लाइन है उसमें मैंने एट ओम्स पे दिया है। और यहाँ पे दूसरे स्पीकर में भी ब्लू लाइन को मैंने एट ओम्स पे दिया है और व्हाइट लाइन को कॉमन में दिया है। और ये दोनों वायर यहाँ पे मुझे ऐसे मिल रहे हैं। ये ब्लू लाइन है और ये व्हाइट लाइन है। अगर हम एक ही स्पीकर चलाते हैं तो उसको हमें कनेक्शन करना है व्हाइट को कॉमन में और ब्लू लाइन को एट ओम्स में। ये एक स्पीकर का कनेक्शन हो गया। लेकिन अगर हम दोनों स्पीकर साथ में चलाना चाहते हैं तो एट ओम्स और एट ओम्स को हम अगर पैरेलल हम उसको यहाँ जोड़ के कनेक्शन करते हैं तो इंपीडेंस चार हो जाएगा। इंपीडेंस के बारे में मेरा एक वीडियो है, वो आप उस अगर समझना चाहे ओम्स को तो ओम्स को समझने के लिए वो आप वीडियो देख सकते हैं। अभी देखिए कनेक्शन कैसे करना है। ये दोनों स्पीकर जोड़ने, जोड़ के <clears throat> सॉरी, ये दोनों स्पीकर हम साथ में कैसे कनेक्ट करते हैं ये हम देखते हैं। ये eight ohms blue line, eight ohms blue line, common white line, common white line, इन दोनों को हमें कनेक्ट करना है यहाँ पे, यानी ये व्हाइट वाला जो है हमें कनेक्ट करना है कॉमन में। तो इसको हम खोलते हैं और यहाँ पे कनेक्ट करते हैं, और जो ब्लू लाइन है उसको हमें करना है फोर ओम्स पे कनेक्ट करना है, क्योंकि हम दो स्पीकर चला रहे हैं। एट ओम्स के दो स्पीकर को पैरेलल कनेक्शन करेंगे तो फोर ओम्स हो जाएगा। तो इसको यहाँ पे कनेक्ट करते हैं और इसको कस देते हैं। हम्म? जब आप कनेक्शन करें तो याद रखें ये दोनों कहीं पे भी मिलने नहीं चाहिए, शॉर्ट नहीं होनी चाहिए, है ना। आइए इसको चला के माइक के साथ चेक करते हैं। और ये पूरा सेटअप लग चुका है और अब हम इसमें माइक ये मैंने लगाया है आहूजा का A U D ninety seven X L R. ये भी बहुत खूबसूरत और अच्छा माइक है। उसको मैंने चैनल वन पे डाला है, उसको मैं टू में भी डाल सकता हूँ और सिक्स में भी डाल सकता हूँ। और आइए देखते हैं, इसको मैंने जैसे बता अभी जीरो पे मैंने सेट किया हुआ है और इसको मैं पहले इस माइक को ऑन करता हूँ और अभी देखते हैं कैसे आवाज आती है, है ना। तो ये स्पीकर से आवाज आती है और मैंने एकदम बैठा हूं स्पीकर के पास तो ज्यादा आवाज नहीं खोल सकता हूं, लेकिन इसके हम फ्रीक्वेंसी में थोड़ा फेरबदल करके हम थोड़ा देखते हैं। ये ट्रिबल है, यानी इसको शार्प बोलते हैं, ट्रिबल हाई फ्रीक्वेंसी। तो उसका ये फिल्टर है। अगर इसको माइनस करते हैं तो मेरी आवाज आपने देखा होगा जैसे उसमें से ट्रिबल यानी शार्पनेस यानी हाई फ्रीक्वेंसी चली गई है। अगर मैं इसको बढ़ाता हूं तो यहां से हाई फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, ज्यादा आती है। तो इसको हम प्रीफर करते हैं जीरो पे आप रखें। और सेम ये है बेस बास लो फ्रीक्वेंसी, तो इस फिल्टर से हम उसको अगर डाउन करते हैं तो आपने देखा मेरी आवाज धीरे धीरे लो फ्रीक्वेंसी उसमें से चली गई है। और जैसे ही मैं इसको बढ़ाता हूं इसमें लो फ्रीक्वेंसी ज्यादा आती है और लो बढ़ता है। तो ऐसे हम इसको सेट कर सकते हैं अपने मुताबिक। तो ये हमने और आपने सीखा ढाई सौ वोल्ट का एम्पलीफायर और स्पीकर आहूजा कंपनी का कैसे कनेक्ट करते हैं। आशा करता हूं आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी। भारत माता की जय।